लालची शेर की कहानी गर्मी के एक दिन में जंगल के एक शेर को बहुत ज़रो से भूग लगी इसलिए वो इधर उधर खाने की तलाश करने लगा कुछ देर खोजने के बाद उसे खरगोश मिला लेकिन उसे खाने के बदले उसने उसे छोड़ दिया क्योंकि वो बहुत छोटा था फिर कुछ देर ढूणने के बाद उसे रास्ते में एक हिरन मिला उसने उसका पीछा किया लेकिन वो बहुत से खाने की तलाश कर रहा था ऐसे में वो ठक गया जिसके कारण वो हिरन को पकड़ नहीं पाया अब जब उसे कुछ भी खाने को नहीं मिला तब वो वापस उस खरगोश को खाने के विशे में सोचने लगा वही जब वो वापस उसी स्थान में आया था उसे वहाँ पर कोई भी खरगोश नहीं मिला क्योंकि वो वहाँ से जा चुका था अब शेर काफी दुखी हुआ और बहुत दिनों तक उसे भूका ही रहना पड़ा इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि अत्यादिक लोग करना कभी भी फल दायक नहीं होता है